हेलो गाइस, गुड नून। कैसे आप सभी लोग? यहाँ पे देखिए मैं लंच की तैयारी कर रही हूँ, साथ में दूध भी बॉईल कर रही हूँ। आजकल दूध सुबह ही आ जाता है, पास ही के एक है चाची का घर, उनके वहाँ पे फार्म है, आ, तो वहीं से लाती हूँ। अच्छा वाला दूध है ये। और साथ में खाने की भी तैयारी कर रही हूँ, दिखाती हूँ क्या क्या है इस खाने में। देखिए मैं चटनी की तैयारी कर रही हूँ। ये है चना और सॉरी मूंग दाल, इसकी दाल बना रही हूँ मैं। ये है चेरी टमाटो घर का, और ये सब करी पत्ता भी है, अदरक लहसुन इसमें देना बाकी है। ये मान धनिया है, तो इसकी चटनी बनाएंगे अभी टेस्टी सा। साथ में यहाँ पे देखिए मूंग दाल बन रही है, जो है चेरी टमाटो घर का। ज़्यादा कुछ नहीं बना रही हूँ, इसमें आलू डाल दिया है और हार्दिक को ऑमलेट बना के देंगे। मैं सैलड चटनी के साथ खा लेंगे आराम से। के चटनी की तैयारी करने लगी हूँ। ये चटनी मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है, बहुत ही टेस्ट। बस दो सेकंड में बनके में रेडी हो जाएगी मेरी चटनी, बस दो सेकंड। और ये देखिए मेरी चटनी बनके रेडी है। देखिए बाउल में निकाल के दिखाती हूँ। ये है मेरी टेस्टी वाली चटनी, रेडी हो चुकी है। ये देखिए थोड़ी सी पास के जो हमारे रूम में रहती है ना, उन लोगों को भी थोड़ा सा दिया है मैंने। बहुत ही टेस्टी बनी है, तीखी तीखा खट्टा एकदम से चटपटा चटनी बन चुका है। और यहाँ पे हार्दिक के लिए मैं थोड़ा सा जो आलू बॉईल किए थे ना, उसको फ्राई कर रही हूँ। उसको हार्दिक को ऐसे फ्राइड आलू बहुत ही ज़्यादा पसंद है। हार्दिक को आलू ही बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैं आलू को थोड़ा सा हल्दी नमक डाल के उसको फ्राई करके दे रही। कुरकुरा कुरकुरा बन जाता है ना, तो उसको बहुत ही पसंद है। साथ में मैं एक ऑमलेट बना रही हूँ उसके लिए। ऑमलेट भी हार्दिक को बहुत ज़्यादा पसंद, थोड़ा सा प्याज डाल के ऑमलेट बना रही हूँ। और ये है हार्दिक की थाली, ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है। इसमें सिर्फ दाल चावल हम्म, देना बाकी है। हाँ ये देखिए हार्दिक को एकदम से मिक्स करके देना होता है, दाल चावल सब कुछ, तो वो आराम से खा लेता है खुद से। और ये नहा धो के एकदम से हार्दिक रेडी हो गया, हाथ धो के अभी खाना एंजॉय करेगा। और थोड़ा सा गर्म है ना, मैं थोड़ा सा ठंडा करके उसको दूँगी। और यहाँ पे मेरी थाली भी बन चुकी है एकदम से कम ऑयल में आ, मैंने आज बनाया है। दाल में तो थोड़ा सा ही तेल जाता है एक चम्मच के करीब। तो देख सकते हो सारा ही मतलब ऑयल देने की ज़रूरत नहीं है जो खाना है यहाँ पे। चटनी है सैलड है काला चना है सब कुछ। तो आराम से एकदम से टेस्टी सा लंच आज मैंने कर लिया है और खाना पीना भी मेरा हो चुका है। और हाँ साफ़ कर लेते हैं काउंटर को। उसके बाद एक या पैंतालीस मिनट एक घंटा या पैंतालीस मिनट वॉक तो हमेशा बनता ही बनता है खाने के बाद है ना। तो साफ़ कर लेते हैं फटाफट फटाफट से। खाने के बाद आजकल मैं बिल्कुल भी आराम नहीं आजकल नहीं एक तीन चार महीने हो चुके हैं आराम नहीं करती हूँ। थोड़ा सा मतलब मूवमेंट करती रहती हूँ इधर से उधर। आ, तो ये हम्म,
राहुल!
कैमरा <laughs> ठीक से पकड़ नहीं पा रही थी और बाहर में बच्चों का हल्ला गुल्ला हल्ला गुल्ला स्टार्ट हो गया है देख सकते हो। और यहाँ पे मैं आप लोगों से बातें कर रही हूँ और साथ में हार्दिक बाहर में कुछ बोल रहा था वो भी मैं सुन रही थी। और हाँ साथ में अभी मुझे अपना जो डिटॉक्स वाटर बोल लो पावर ड्रिंक बोल लो उसके लिए मुझे आम, उसकी रेडी करनी उसकी तैयारी करनी है। सबको पता ही होगा यह है ज़ीरा सौंफ अजवाइन और ये पानी। हाँ थोड़ा मतलब खाने के बाद जो भी हो लंच हो डिनर हो ब्रेकफास्ट तो खाने के बाद तुरंत पानी नहीं पीते हैं। तो मैं क्या कर रही हूँ मैं अभी वॉक करने जाऊँगी एक घंटा या पैंतालीस मिनट तो तब तक मैं जीरा अजवाइन सॉफ्ट होने को थोड़ा सा मतलब सॉफ्ट होने के लिए रख देते हैं। ये देखिए बच्चे बाहर खेलने के लिए आ गए दौड़ रहे कूद रहे भाग रहे। उसके बाद मैं पैंतालीस मिनट के बाद उसको बॉईल करूँगी और पानी पी लूँगी। ऐसा कौन कौन करते हो बताएगा बहुत ही फ़ायदा होता है। एकदम क्लीन डाइट के साथ आप अगर ये सब नुस्खे अप, अपनाओ ना तो बहुत ही काम आता है। और मैं अपना डाइट क्लीन ही रख रही हूँ। कभी कभी तो कुछ इधर उधर का चल जाता है बट मैं अपना डाइट क्लीन रखती हूँ।
बाहर में मौसम बहुत ही खराब है गाइस वेदर देख सकते हो।
ये है हार्दिक यहाँ पे बैठ के मोबाइल भी देख रहा है कुछ और।
बहुत मीठे मीठे एप्पल है खा रही हूँ।
मीठा मीठा एप्पल खा रहा है बहुत ही मीठा वाला एप्पल है ये। और मैं भी खा रही हूँ काट के।
और क्या है ना वॉक करने के लंच के बाद वॉक करने के बाद एक घंटा वॉक की, उसके बाद मैं अपना जो जीरा अजवाइन सौंफ का वो पानी पी लिया था।
पता है
स्किप हो गया दिमाग से कि वो भी शूट करना है। अभी हो गया साढ़े चार बज गए, सोचा एक फ्रूट्स खा लेते हैं। तो हार्दिक भी खा रहा है एप्पल, और यहाँ भी मैं भी खा रही हूँ एप्पल यहाँ पे। और एप्पल ना बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही टेस्टी।
बहुत मीठा है।
हार्दिक भी वही बोल रहा है,
बहुत ही मीठा है। बहुत ही मीठा है सच में।
वो भी बोल रहा है कि बहुत ही मीठा है। चलिए लंच के टाइम से वीडियो के शूट की, अभी और नहीं करूँगी। आज के लिए वीडियो में इतना है, कल मिलते हैं, बाय बाय गाइस।
Bye bye.